ब्रह्म कर्णाई ब्रह्म कमल इसे नाइट क्वीन भी कहते हैं इसका साइन्टिफिक नेम सौसुएरा ऑविलाटा है ये एक रेयर कैक्टस नुमा पौदा है स्टार जैसा दिखने वाला ये फूल बेहरी खूबसूरत है इस फूल के बारे में बहुत कम लोग जानकरी रखते हैं लेकिन इसकी जादेंगे तो आप भी इसे अपने घर पर जरूर उगाना चाहेंगे ब्रह्म कमल एक सेक्रेट फ्लावर है ऐसा माना जाता है कि इस फूल को खिलते देखने से आपकी लाइफ में पॉजिटिव एनरजी और गुड लगाता है ये पौधा तीन साल पुराना है और पहली ब देखते हैं ब्रह्म कमल को घर पर कैसे उगाए ब्रह्म कमल का पौधा असल में एक सक्यलेंट प्लांट होता है और ज्यादातर केक्टस नुमा पौधों की तरह इसे भी इसकी पत्ती से ही उगाया जा सकता है अगर आपको इसकी पत्ती ना मिले तो पौधा नर्सरी से भी अनलाइन भी मंगवा सकते हैं इसकी एक हेल्दी पत्ती को नीचे से काट लीजिए इसे एक दिन के लिए शेट बे सूखने के लिए रख देते हैं इससे कट वाले हिस्से पर कैलस के लिए और फौर्म हो जाएगी जिससे इसमें फंगस नहीं लगेगी कटिंग को मिट्टी में उगाने के जगा मिट्टी और रेट को आधा आधा मिला कर अगर आप कटिंग ग्रो करेंगे तो दुगनी तेजी से जणे निकलेंगी एक छोटा पॉट लीजिए जिसमें ड्रेनेज होल्स हो इसमें थोड़ा ग्रोइंग मीडिया भर देते हैं जब छूने पर उपर की मिट्टी सूखी लगे अगर आप इसमें ज्यादा पानी डालेंगे तो कटिंग गल भी सकती है नई पत्तियं निकलने तक इसे शेड में रखिए अब 20-25 दिनों में इसमें जड़े निकल आएंगी और नई ग्रोथ शुरू होने लगेगी इस पत्ति को भी मैंने इसी तरह से 28 दिन पहले लगाया था चलिए इसे केरफुली निकाल कर चेक करते हैं इसकी रूट ग्रोथ को आप देख सकते हैं इसमें घजब की जबरदस रूट ग्रोथ हुई है और पत्ति के ठीक नीचे एक नया शूट निकल रहा है अब मैं इसे ऐसी जगा रखूँगा जहां इस पर सुबह की चार पाज घंटे की दूप आए बाकी दिन की तेज दूप में ये शेड में रहे ब्रह्म कमल के पौधे के लिए प्लास्टिक या सीमेंट के गमले की जगा मिट्टी के गमले बेस्ट होते हैं क्योंकि मिट्टी के गमलों में बहुत बारीक बारीक छेद होते हैं जिससे बहुत ही बढ़िया एरियेशन होता है जिससे रूट की ग्रोध बहुत अच्छी होती है मैं इस 14 इंच के गमले में पौधा होगाने वाला हूँ दोस्तो प्रमकमल एक केक्टस नुमा पौधा है इसलिए इसकी मिट्टी भी ऐसी होना चाहिए जिसमें पानी बिल्कुल नहीं रुके और इसमें न्यूट्रिशन भी अच्छी तरह से मिल सके अगर आप सक्यूलेंट पौधे चिकनी और हैवी क्लेई मिट्टी में लगा देंगे तो इसमें ड्रेनेज अच्छी तरह से नहीं हो पाएगा थोड़े दिनों में मिट्टी कड़क हो जाएगी और यही कारण है कि सक्यूलेंट या केक्टस नुमा पौधे इस तरह की मिट मिट्टी में रूट रॉट होने के कारण मर जाते हैं नाइट क्वीन के लिए बेस स्पाटिंग स्वाइल बनाने के लिए आपको चाहिए बराबर क्वांटिटी में गार्डन स्वाइल वर्मी कंपोस्ट और बारिक रे इसमें दो मुठी नीम खली पावडर भी मिलाईए ये नेचरल एंटिफंगल का काम करेगा चार महीने बाद जो लीफ हमने लगाई थी वो सूग गई है और इसमें से नई ब्रांचेस निकल आई हैं जिसमें नई पत्तिया भी आ रही हैं अब मैं इसे मिट्टी के बड़े गंबले में ट्रांसवर कर दूँगा इसे ऐसी जना भी देखिए कितना मोटा हो गया है जरा इसकी पत्तियों का ग्रोथ पैटन देखिए कैसे एक ही पत्ति से कई सारी पत्तिया निकल रही हैं अच्छी ग्रोथ इस बात पर भी डिपेंड करती है कि आप इसे किस जगह पर रखते हैं ये कैक्टस नुमा पौधा है इसलि ब्रह्म कमल के पौधे को बहुत ज़्यादा फर्टिलाइजर की जरूरत नहीं पड़ती अच्छी ग्रोथ के लिए दो महीने में एक बार इसमें दो तीन मुठी अच्छी तरह से सड़ी हुई पुरानी गोबर की खाट डाल कर उपर की मिट्टी को हलका लूज कर ले इससे ज़्यादा तर कलियां जड़ जाएंगी ये कलियां पत्तियों के किदारों से ही निकलती है आज 24 अगस्त है और सितम्बर से लेकर नवंबर तक इसमें फूल आते रहेंगे साथ दिनों बाद ज़्यादा तर कलियां गिर गई हैं क्योंकि पहली फ्लावरिंग में ऐसा ही होता है कुछ कलियां इसमें बड़ी होने लगी है आठ दिनों बात कली का साइज और बड़ा हो गया है अब एक दो दिन में ये खिलने वाली है अगले ही दिन सुबह कली ओपन होना शुरू हो गई है देखिए अंदर से इसकी वाइट पंखुडियां दिखने लगी है इसका मतलब ये आज राट को ही खिलेगा अभी शाम के साथ बज़े हैं और संसेट हो रहा है अब जैसे जैसे रात आगे बढ़ेगी इसका फूल दीरे दीरे खिलता रहेगा रात के पौने आट बच चुके हैं कली अब खिलना शुरू हो गई है अभी बज़ रहे हैं रात के नो ब्रह्म कमल का फूल आधा खिल गया है साथे नो बच चुके हैं थोड़ी देर में फूल पूरा खिल जाएगा दोस्तों रात के बारा बच चुके हैं ब्रह्म कमल के हमारे फूल पूरी तरह से खिल चुके हैं जरा इसका साइज और खूबसूरती देखिए आखिरकार तीन साल की मेहनत के बाद इसमें पहली बार फूल खिले हैं और दोस्तों इसमें से इतनी घजब की खुश्बू आ रही है कि पूरा टेरिस गार्डन इसकी खुश्बू से महक रहा है इस रेयर ब्रह्म कमल के फूल को खिलते हुए देखना अपने आप में ही एक मैस्मराइजिंग एक्सपिरियेंस है ब्रह्म कमल के फूल की पूजा भी की जाती है ऐसा माना जाता है कि ये फूल भगवान शिव को बहुत प्रिय है इसलिए इसे मनुकामना पूर्ती के लिए शिव जी को भी चड़ाया जाता है अब सुबा होते होते ये धीरे धीरे बंध होने लगेगा अगली सुबा फूल बंध हो चुका है और मुर्जा गया है वैसे तो ब्रह्म कमल के पौधे में बीमारिया नहीं लगती लेकिन इसका सबसे बड़ा दुश्मन होता है ओवर वाटरिंग ज्यादा पानी देने से जड़ों में मौईस्चर बढ़ जाता है जिसके कारण रूट रॉट हो जाता है और रूट गलने के वज़े से पौधा सूख भी जाता है ब्रह्म कमल को बहुत कम पानी की जरूरत होती है इसलिए इसे बाकी पौधों के साथ रोजाना पानी नहीं देना चाहिए इसमें पानी तभी दे जब छूने पर उपर की एक इंच मिट्टी सूखी महसूस हो मिट्टी में ज्यादा नमी होने के सिगनल आपके पौधों की पत्तियों पर दिखने लगेंगे आप देख सकते हैं पत्तियों पर ये ब्राउन स्पॉट हो रहे हैं ये फंगस इंफेक्शन की शुरुवात है ऐसा अकसर बारिश के मौसम के बाद होता है इस पर ध्यान नहीं दिया तो पत्तियां धीरे धीरे गलना शुरू हो जाएंगी और इस तरह से खराब होकर सूख जाएंगी सूखी हुई और इंफेक्टेट पत्तियों को काट दीजिए इसके ट्रीटमेंट के लिए वाटरिंग साइकल कम कर दीजिए एक लीटर पानी में एक चौथाई चम्मच साफ फंगिसाइट पाउडर मिलाकर पूरे पौधे पर स्प्रे कीजिए और इसी पानी को मिट्टी में भी डाल दीजिए पंदरा दिन बाद इस ट्रीटमेंट को एक बार फिर रिपीट कीजिए अगला शुबफल देने वाला खुशबदार और घजब का खुबसूरत फूल है कृष्न कमल जिसे पैशन फ्लावर कौरव पांडव या राखी बेल के नाम से भी जाना जाता है इसका साइंटिफिक नाम है पैसी फ्लोरा इंकारनेटा ये पौधा बेल की तरह उगता है वास्तु के हिसाब से इस पौधे को घर के नौर्फ इस्ट में उगाना बहुत शुब माना जाता है मेरे पास इसकी परपल और रेड कलर की वराइटीज है इसे गमले में उगाना बहुत आसान है इसकी बेल को चड़ने और फैलने की जगे चाहिए होती है आप चाहें तो इसे अपनी गैलरी या ग्रिल पर फैला सकते है मैंने इसे एक 24 इंच के बड़े सीमेंट पॉट में लगाया है और बैंबू स्टिक पर इस तरह से लोहे के मोटे वायर की रिंग जोड़कर एक सपोर्टिंग स्ट्रक्चर बनाया है जिस पर बेल फैल रही है इसका पौधा आपके आसपास की किसी भी नर्सरी में बड़ी ही आसानी से मिल जाएगा पैशन फ्लावर को आप कलम से भी उगा सकते है कलम के लिए इस तरह की ब्रांच बेस्ट होती है ज्यादा मोटी या बिलकुल नई ब्रांच या हरी ब्रांच कटिंग के लिए अच्छी नहीं होती इसे शार्प कटर से कट कर लेते हैं कलम लगाने के लिए 50% वर्मी कमपोस्ट और 50% कोको पीट का मिक्स्चर बना कर मैंने इस पॉट में भर लिया है सभी पतियों को भी हटा देते हैं उपर का पतला हिस्सा काट देते हैं जल्दी रूटिंग के लिए इसके कट वाले हिस्से पर हल्दी, शहद या ऐलोविरल जैल लगाईए ये नेचरल रूटिंग होर्मन का काम करते हैं एक लकड़ी की मदद से मिट्टी में होल कर लेते हैं और कल्ब को लगा कर इसमें थोड़ा पानी दे देते हैं इसके बाद इसमें पानी मिट्टी थोड़ी सुखने पर ही डालें 16 दिनों बाद कल्ब में नई शूट निकलाई आई है पौधा अभी भी नाजुक है इसलिए इसे सेमी शेड एरिया में रखें थोड़ी ग्रोथ अच्छी हो जाए इसके बाद इसे पूरी धूप में हो गाएं इसमें लगबग पूरे साल फ्लावरिंग होती रहती है इसके फूल बेहत खुचबुदार होते हैं ये धूप निकलने पर खिलते हैं और अंधेरा होने पर बंध होकर मुर्जा जाते हैं इसका फल भी खाने लायक होता है जिसे पैशन फ्रूट कहते हैं ये बेहत लो मेंटिनेंस प्लाउंट है और इसको ज्यादा केर की जरूरत भी नहीं पड़ती अगर आपको खुशबुदार फूल पसंद है तो आपके प्लाउंट कलेक्शन में पैशन फ्लावर जरूर होना चाहिए ये सन लविंग प्लाउंट है इसे ऐसी जगह पर रखे जाएं इसमें 7-8 घंटे की धूप आए बेल की लंबी ब्रांचेस को रेगुलर कटिंग करते रहें इससे नई ब्रांचेस निकलेंगे और पौधा घंगा होगा और ज्यादा फूल देगा अगला रेर और खूबसूरत खुश्बदार फूल है नील कमल इसे ब्लू लोटस भी कहते हैं असल में ये कमल नहीं वाटर लेली की एक वराइटी होती है इसका साइंटिफिक नेम है निमफेरा नौचली ये वराइटी रोजाना पूरे साल नौन स्टॉप फूल देती रह जाएगा इसके बल्ब आपको Amazon पर सर्च करने पर भी आसानी से मिल जाएंगे ये नील कमल का प्लांट मैंने अपनी लोकल नर्शरी से 500 रुपे में खरीदा है इसे आप पानी के टब में उगा सकते हैं आपको पौधा उगाने के 10 दिन पहले से मिट्टी तैयर करना अब दोबारा 2 इंच की वर्मी कमपोस की लेर बनाईए अब लास्ट में 2-3 इंच मिट्टी की लेर बनाईए ज्यान रहे कि कंटेनर का एक तिहाई 1 थर्ड हिस्सा आपको खाली छोड़ना है अब इसमें इतना पानी डालिए कि मिट्टी अंदर डूप जाए अब इसे इस मिट्टी को डिस्टर्प किये बिना इसमें पानी डालिए तीन दिनों बाद प्लांट सेटल हो गया है ट्रांस्प्लांट के एक महीने बाद धेर सारी पत्तिया निकल आई है असी दिनों बाद इसमें पहली बार कली निकल आई है फाइनली 83 डेज बाद इसमें पहला फूल खिला है इसमें लेवेंडर जैसी घजब के खुश्बू आ रही है ये सुबा धूब निकलने पर खिलता है और संसेट पर वापस बंद हो जाता है ये फूल 2-3 दिन तक इसी तरह से खुलता बंद होता रहता है लोटस या वाटर लेली की पुरानी पत्तियां और फूल गलकर पानी के नीचे चले जाते हैं इसलिए हफ़ते दस दिन में एक बार सड़ी हुई पत्तियों और अंदर डूबी हुई कलियों को निकाल कर साफ करना चाहिए वाटर प्लान्ट उगाने में सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है मच्छर के लारवा ठहरे हुए पानी में मच्छर अंडे देता है इससे निपटने के लिए बेस्ट तरीका होता है या तो आप कंटेनर में फ्लोटिंग प्लांट्स हो गाईए या इसमें फिशज डालिए लुटस पॉंड या टब में डालने के लिए गपी फिश और मॉली फिश बेस्ट होती है अगर आप एक टब में दो फिशेज भी डालें तो ये सारे मच्छर के लारवा खा जाएंगी ध्यान रहें कि मच्छियां आपको पौधा लगाने के तुरंद बाड नहीं डालना है 15-20 दूनों के बाद जब पौधा सेटल हो जाए और पानी साफ हो जाए तब ही इसमें मच्छियां डालें दोस्तों लोटस और वाटर लिलीज उगाने पर मैंने डिटेल्ड वीडियो बनाया है अगर वीडियो आपने मिस कर दिया है तो उपर दिख रहे है आई बटन पर क्लिक कीजिए वीडियो का लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिंट कमेंट में भी दे रहा हूँ तो दोस्तों इस तरह से आप भी अपने घर पर ब्रम कमल, कृष्ण कमल और नील कमल के पौधे बढ़ी ही आसानी से ओगागा धेर सारे खूबसूरत फूल पा सकते हैं और ये है आज का कमेंट अव दे वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बता है वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर करें मेरे इस चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बैल आइकन को प्रेस करें तो मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक्स फो वाचिंग एंड कीप आं गार्डनिंग